नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे बेहद ही खास कार्यक्रम एस्ट्रोवैदिक में और मैं हूं आपके साथ उपेंद्र कौर। दर्शकों, आपकी हाथ की रेखाएं आपके बारे में बहुत कुछ बताती हैं, बस आवश्यकता है उन रेखाओं को अच्छे से पढ़ने वाले की। और आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि आपकी हाथ की रेखाएं कैसे आपके जीवन के बारे में सब कुछ बताती है और क्या-क्या बताती है। तो आइए बिना देरी किए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और मिलकर स्वागत करते हैं हमारे बेहद ही खास मेहमान का, जिनका नाम है अर्जुन जी। तो आइए बिना देरी किए मिलकर उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार अर्जुन जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार ma'am, thank you ma'am.
Arjun ji, जैसा कि मुझे मालूम है कि आप एक पामिस्ट हैं, यानी कि आप हस्तरेखा को देखते हैं और हस्तरेखा के माध्यम से आप लोगों की समस्याओं का समाधान करते हैं।
जी।
तो सबसे पहला सवाल मेरा आपसे यही रहेगा कि palmistry यानी कि हस्तरेखा विशेषज्ञ जो होते हैं वो किस तरीके से, अ, जो हमारी समस्याओं का ये समाधान करते हैं और palmistry है क्या?
ओके, सो सबसे पहले जैसे मैं आपको बताता हूँ, palmistry या हस्त ज्ञानम ये एक आर्ट है, एक साइंस है of revealing the true colours of a person without even interacting to them verbally at first glance. तो जैसे कि मैं अगर किसी को देखता हूँ, उसके हाथ देखता हूँ, उसकी मूवमेंट्स देखता हूँ, फिंगर्स, थॉट्स और उसका थंब देखता हूँ, उसका पाम देखता हूँ, so that's an outline of a person as an whole. Coming back to the point, what is palmistry basically, कि हम तो सबसे पहले हम देखते हैं, उसको टच करते हैं पाम को, और उसके बाद एनालाइज करते हैं, लाइंस देखते हैं। This is an overview of palmistry. इसके ओरिजिन्स पे हम जाते हैं तो इट डेट्स बैक टू सामुद्रिक शास्त्र। सामुद्रिक शास्त्र बेसिकली लिखी गई थी भगवान कार्तिक जी, कार्तिकेय जी से, कार्तिक जी के द्वारा, जो कि शिव जी महादेव जी के सुपुत्र हैं।
बेटे
और सामुद्रिक शास्त्र में ये एक पार्ट है palmistry, अंग विद्या का एक पार्ट है हस्त ज्ञान। भले ही ये एक पार्ट है बट मैं इसको ये कहना चाहता हूँ कि it's one of the most pivotal pillars of physiology. ये मैं नहीं कह रहा, ये हमारे पुराने महर्षिज, नारद और गुप्ताज, इन सब ने ये ग्रंथ है हमारी, इन्होंने डिस्क्राइब करी है।
ग्रंथ हमारे कहते हैं। जी बिल्कुल।
जी।
तो बहुत ही अच्छे से अभी आपने बताया कि palmistry कैसे और इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है, यानी कि ये कुछ नई विद्या नहीं है, बहुत ही पुरानी विद्या है जो कि महादेव के सुपुत्र जो है कार्तिकेय जी से शुरू हुई है।
जी बिल्कुल, सुपुत्र कार्तिक जी। जी
चलिए, ये तो बहुत अच्छे से आपसे हमें पता चला, लेकिन अगर मैं आपकी बात करूं तो आपने पामिस्ट बनने की कैसे सोची और जब सोची तो कहाँ से आपने ये एजुकेशन प्राप्त की है?
बिल्कुल। सो palmistry बेसिकली ऑकल्ट साइंस ये सबसे ज़्यादा इंट्रीगिंग एक विषय है जो हर एक इंसान चाहता है कि हाँ मेरे को ये आगे का मेरा पता चले अ, या मेरे साथ क्या चल रहा है, मैं उसको कैसे सुधार सकता हूँ।
हम्म हम्म।
और तो ये इसमें कोई अ, मेरे ख्याल से कोई रिलीजन या भेदभाव नहीं है। हर एक इंसान की मेंटालिटी सिर्फ इसी चर्चा पे रहती है कि मैं उसको आगे मैं अपना फ्यूचर कैसे सुधार सकूँ।
बिल्कुल।
तो यही इंट्रोगेशन एक मेरे में थी, तो मैंने इसलिए अपने palmistry मैंने चूज़ करी कि मैं पहले एक बार आउटलाइन देखूँ कि मैं कैसे कर सकता हूँ इसको, मैं लोगों को हेल्प कैसे कर सकता हूँ, लोगों को जान कैसे कर जान कैसे सकता हूँ।
हम्म हम्म।
और ये सिर्फ और सिर्फ लिमिटेड इस सर्कल में नहीं है। यदि आप किसी के साथ बिजनेस रिलेशनशिप में हैं, पार्टनरशिप में हैं, एक पर्सनल रिलेशनशिप है आपके पेरेंट्स के साथ, आपके कलीग्स के साथ, आपके लाइफ पार्टनर के साथ, so it just tells everything about a person.
हम्म। Okay.
So मैं इस यही एक मेरे में एंशियसनेस थी एक कि मैं कैसे जान सकता हूँ चीज़ों को, कैसे सुधार सकता हूँ, how can I make things turn in my favour which everyone does.
हम्म हम्म। तो इस तरीके से।
So इसलिए मैंने palmistry चूज़ करी। दूसरी बात, दूसरा जैसे आपका क्वेश्चन था कि मैंने कहाँ से सीखी, कहाँ से मैंने ये विद्या ली है All India Institute of occult science से, जो कि नीति आयोग द्वारा एफिलिएटेड है। सो, जिन्हें हमारे गुरुजी श्री कश्यप जी चलाते हैं। He is founder member of All India Institute of occult science and उनके अंडर uh, मैंने uh, उनके ही स्टूडेंट मिस्टर नितिन कुमार जी से मैंने अपनी palmistry का कोर्स किया है।
नाइस, ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि आपने ये विचार किया और आज जो है आप हमारे सामने हैं और लोगों की समस्याओं का समाधान करें, क्योंकि आज के समय में जो लोगों की समस्याओं के समाधान करते हैं उनसे जो महान व्यक्ति है कोई हो ही नहीं सकता है।
Thank you ma'am. Exactly. बिल्कुल।
जी, चलिए अब इसी के साथ अपने विषय की ओर बढ़ते हैं और मेरा अगला सवाल आपसे ये रहेगा कि अ, मैंने अक्सर ये सुना है कि हाथ जो है मॉर्निंग में देखने का सबसे अच्छा मुहूर्त होता है या समय होता है, और साथ ही साथ मुझे ये भी पूछना है क्या इस बात में सत्य है और क्या हम किस एज में जो है व्यक्ति का हाथ देखना शुरू कर सकते हैं?
बिल्कुल। ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपके पहले पॉइंट पे आता हूँ कि सुबह हाथ देखते हैं तो उसका क्या रिज़ल्ट होता है या क्यों देखना चाहिए।
हम्म हम्म।
तो बेसिकली मैं आपको बताता हूँ, ये जो हमारे दोनों हाथ हैं, तो ये दोनों हाथ हमारे इसमें नवग्रह होते हैं, ठीक है, और इसमें अलग-अलग पिलग्रिम्स होते हैं। ये जितने भी आप फैलेंग्स देख रहे हैं पिलग्रिम्स हैं, इसमें भगवानों का वास होता है। जैसे कि आपकी ये life line है, इसे हम पितृ रेखा कहते हैं और इसमें ब्रह्मा जी का वास होता है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
और ये जो हमारी माइंड लाइन होती है इसे हम मैत्री रेखा कहते हैं, जिसमें विष्णु जी का वास होता है। और यहाँ पर जो एक आती है आपकी हार्ट लाइन, जिसे एज लाइन कहा जाता है, इसमें शिव जी का वास होता है, इसमें शिव जी का वास होता है। तो यहाँ पे आप ये देखिए कि आप सुबह उठते ही त्रिमूर्तियों के आप दर्शन कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो दूसरी बात, इसमें आपके नवग्रह आगे हैं। आपके नवग्रह की पोजीशन, जैसे मैं माउंट्स पे आता हूँ तो ये आपके जुपिटर हो गया, यहाँ पे आपका सैटर्न हो गया, यहाँ पे सन हो गया, यहाँ पे बुध हो गया, मंगल, मून और वीनस और राहु और केतु, इन सब के भी दर्शन हो गए। इसके अलावा आपके इस पोर्शन पे आप कहीं भी पूजा करते हैं, कहीं भी भगवान जी को कहीं आप अर्पित करते हैं कोई भी, तो इस यूँ आपकी पोजीशन रहती है, क्योंकि इस एरिया में इंद्रदेव का वास होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। ओके।
इस एरिया में कुबेर जी का वास होता है। तो हम जैसे हम कोई भी पूजा करते हैं, जो हम खुद लेते हैं, ग्रहण करते हैं, वो हम यहाँ से करते हैं, क्योंकि वह कुबेर देव जी का होता है। पितरों के लिए हम जैसे पितर हमें पता है और यमदेव को रिलेटेड हैं, तो पितरों की जैसे भी आप कोई भी पूजा करते हैं तो उनका दान हमेशा यूँ किया जाता है।
जी।
और ऐसे ही किसी को हम जैसे नॉर्मल खाना देते हैं या दान करते हैं तो हम उसको यूजुअली यूँ परोसते हैं, यूँ दान देते हैं, क्योंकि यहाँ पे वायु जी का होता है।
जी।
वायु मतलब आपकी और एक्सपेंशन हो इन कर्मों में।
जी।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इतने सारे देवी देवता हैं और आप सुबह उठते ही आप उनको देख रहे हैं। एक मंत्र मैं आपको स्पेशली बताता हूँ इसके साथ, वो है कराग्रे वस्ते लक्ष्मी।
जी, जी।
कराग्रे वस्ते मीन्स आपके जो फिंगर टिप्स में लक्ष्मी जी का वास होता है।
हम्म, हम्म।
कर मध्य कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले स्थित हो ब्रह्मा जी, कर मूले स्थित ब्रह्मा जी, प्रातः कर दर्शनम। तो इसमें आप ये दोनों हाथ जोड़ें और जैसी आपकी आंख खुलती है सुबह, आप इनके दर्शन करें इस मंत्र के साथ। आप देखिएगा कि कुछ टाइम में जो आपकी भले ही कटी फटी रेखाएं हों या पर्व कोई ठीक ना हो या कोई ग्रह ठीक ना हो, ये आपको डेफिनेटली मैं लिख के देता हूँ कि आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा।
ये तो बहुत अच्छी बात है। देखिए, अभी आपने बहुत अच्छे से हमारे दर्शकों को समझाया कि किस स्थान पर कौन से देवता या देवी का वास होता है और किस कारण से जो हम अ, अ, कि जैसे अ, खाना जब ग्रहण करते हैं तो इस तरीके से करते हैं या फिर दान देते हैं तो हम ऐसे करते हैं।
जी।
बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप हमारे दर्शकों को और हमें प्रदान कर रहे हैं। अच्छा, साथ में मेरा एक क्वेश्चन ये भी है आपसे कि अ, सबके हाथ जो है अलग होते हैं, शेप अलग होती है, किसी की उंगलियां बड़ी होती है, किसी की छोटी होती है, तो क्या ये भी हमारी पाम रीडिंग से कनेक्ट कुछ रखती है?
जी। जी। जी बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं जैसे मैं आपको एक एक्सरसाइज, यदि आप बुरा ना माने तो आप ही के साथ मैं ट्राई करता हूँ।
बिल्कुल।
आप काइंडली अपनी फिस्ट एक बार बंद कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
जी बिल्कुल। अब आपने जैसे नॉर्मल, जैसे आप नॉर्मली फिस्ट बंद करते हैं तो आपने ये करी है, आपका थंब बेसिकली आपकी होती है विल पावर, और आपकी जो फिंगर्स होती हैं ये आपका होता है थॉट्स, जो आपकी थॉट प्रोसेस है।
हम्म, हम्म। जी। राइट। ठीक।
तो जैसे मैंने आपसे एक्सरसाइज कराई तो it means your will power is stronger.
hmm.
आप मैक्सिमम जितनी भी फाइटिंग टूर्नामेंट्स देखते हैं, जितने भी फाइटर्स देखते हैं, उनका हमेशा यूँ रहता है क्योंकि वो उनकी विल पावर बहुत स्ट्रांग होती है।
हम्म। राइट।
जो भी जिस भी इंसान का जैसे कोई यूँ फिस्ट अपनी बंद कर रहा है तो उसने ऑटोमेटिकली अपनी विल पावर ही सप्रेस कर ली।
हम्म, हम्म।
तो we know what kind of person he और she would be, introvert, very timid, shy.
Okay.
तो, अ, और प्लस जैसे आपने पहले, अ, उस टाइम बनाया था तो थोड़ा आपका यूँ था हाथ, तो वो बेसिकली एक बैलेंस्ड आउट है।
हाँ।
You know how to balance out आपके थॉट्स और आपकी, अ, विल पावर को।
ये कितनी नई-नई बातें मुझे यहाँ पर आपसे मालूम हो रही हैं।
Thank you ma'am.
अच्छा, जैसे कि आपने ये बताया कि हमारे एक्शन से भी पता चलता है, जैसे आपने मुझसे अ, अ, ये मुट्ठी बंद करवाई तो उससे आपको मालूम हुआ।
जी जी
हम देखते हैं कि जब भी कोई पाम रीडिंग करते हैं तो वो हमारा हाथ अक्सर पकड़ते हैं, है ना?
जी
तो ये हाथ पकड़ने से भी क्या कुछ मालूम होता है?
जी बिल्कुल। हाथ देखिए, मैं इसका एक, अ, आपको एक मंत्र बताता हूँ जो एक, जो मेरे, अ, कलीग्स हैं और जो बाकी पामिस्ट हैं, तो दे नो दिस गुरु मंत्र।
जी। हम्म।
अ, वो मंत्र इस, अ, हिसाब से है कि दर्शनाद स्पर्शनाद द्वापि तथा रेखा विमर्शनाथ हस्त ज्ञानम त्रिधा प्रोक्तम पुराणात्मा ऋषि भी। जिसका मतलब यह है कि हम पहले देखते हैं दर्शनाथ, उसके बाद स्पर्शनाथ, स्पर्श means touch, this is the second thing.
हम्म। Hmm.
Third one is looking at the lines and reviewing it, analysing it. तो ये तीसरा स्टेज है लाइंस का। तो मैं काफ़ी जैसे लोग होते हैं, या मैं भी था पहले before coming into this, um, field, तो मैं भी सबसे बस यही पूछा था, भाई ये लाइन, ये लाइन अगर ऐसी हो, ये लाइन ऐसी हो, but line is the final stage.
hmm.
तो हम उससे पहले ही ये इन दो स्टेजेस से काफ़ी बंदों को नि-, मतलब you just can know it.
बहुत सारे।
For example जैसे आपने कहा मैम कि टच करना जैसे होता है, और उससे पहले आपने बोला देखना, तो देखने में जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, इसमें थ्री एलिमेंट्स होते हैं, फायर, वाटर और अर्थ।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
जो आप देखेंगे कि वाटर एलिमेंट है वो होता है आपकी long fingers and long palm.
hmm. Hmm.
For example our प्रिय, our dearest actress, Mrs Deepika Padukone, तो she has a water hand.
हम्म, हम्म।
तो वाटर हैंड उसमें उनकी पाम भी अच्छी है और उनका, अ, क्या नाम है, फिंगर्स भी काफ़ी लंबी हैं। तो दैट मीन्स आपका जो माइंड है और आपके जो थॉट्स हैं, they are very creative, very, uh, आर्टिस्टिक, और प्लस उनका हैंड भी काफ़ी फ्लेक्सिबल है। तो जिस इंसान का जितना हैंड फ्लेक्सिबल होगा, it's a very good trait for a person.
हम्म, हम्म।
It shows that they are very loyal and very trustworthy people.
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर उसके बाद जैसे आता है आपका अर्थ, उसमें क्या होता है, अर्थ, अ, जो एलिमेंट होता है उसमें आपका पाम तो इवन स्क्वेयर्ड है, बट आपकी फिंगर्स काफ़ी शॉर्ट रहती हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब फिंगर शॉर्ट हो गई तो बेसिकली आपका थॉट जो प्रोसेस है that's not very creative. Even though you are hard working, but it's not very creative. And this is the palm which most of the people on earth have. Okay, firearm is basically a businessman's palm, जिसे मैं एक लेमैन्स, अ, लैंग्वेज में कहता हूँ।
हम्म, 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 हम्म।
तो उसमें क्या होता है, आपकी फिंगर्स, अ, भी नॉर्मल होती हैं, they are not short, they are, they are normal, and आपका पाम इवन स्क्वायर्ड होता है। तो इसमें क्या है, आप में एग्रेशन रहती है काम करने की, लाइक हॉर्स पीपल।
हम्म। हम्म।
अच्छा, and now coming back to भाई टच करना। टच करने से क्या होता है, टच करने से मैं ये जान सकता हूँ कि एक इंसान के अंदर किस चीज़ की कमी हो, हो सकती है अभी।
राइट। जी।
फॉर एग्जाम्पल, मैं आपसे हाथ मिला रहा हूँ, आपका हाथ इतनी गर्मी में भी ठंडा है, तो मेरे को ये पता लग जाएगा कि अभी आप में किस चीज़ की कमी है।
हम्म। राइट।
फॉर एग्जाम्पल, यदि आपका हाथ ठंडा है इतनी गर्मी में, तो मुझे ये पता है कि आपके अंदर कोई ब्लड की कोई ना कोई कमी है, और that will result to another thing, वो आपका पाम जो है उसमें ब्लू ब्लू ब्लेमिशेस आ जाएँगे, क्योंकि वो आप में खून की कमी होगी है कहीं ना कहीं, ठीक है।
राइट। राइट। हम्म।
तो, अ, वैसे ही अगर आपका हाथ स्वेटी है, ठीक है, आपका हाथ, अ, या तो बहुत सॉफ्ट है, आपका हाथ काफ़ी सॉफ्ट होगा, स्पंजी है, आपके माउंट्स काफ़ी स्पंजी हैं, तो ये आपकी पर्सनालिटी बताता है आप कितने जेंटल हैं, एक्सक्यूज़ मी, आप कितने जेंटल हैं, कितने सॉफ्ट नेचर के हैं कि यदि आप किसी और को देखते हैं ग्रीफ में तो आप भी उसका पेन महसूस करते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
और यदि आपके you have very hard and dry palms और हैंड्स, इट मीन्स आप में एक तो सबसे पहली बात, आप में तो एक इंसानियत जो चीज़ होती है कि किसी का दुख देख के मैं भी दुख में आऊँ, महसूस करूँ, वो आप में नहीं रहेगी।
महसूस करूँ, हाँ।
वो बिल्कुल जितने भी आप मास मर्डरर्स या टेररिस्ट देखें तो उनके हाथ एकदम सख्त और घिसे पिटे और हार्ड, क्योंकि उनकी ट्रेनिंग ऐसी हुई है।
हम्म, हम्म, हम्म। इस तरीके की।
अब जब ट्रेनिंग ऐसी हुई है तो how can you expect humanity from them?
बिल्कुल, यानी कि हमारे हाथ की कोमलता से भी हमें पता चलता है।
को बिल्कुल, बट इसमें भी मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, कोई भी चीज़ अति की अच्छी नहीं होती।
जी।
यदि आपके हाथ बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं, आपको मैं ये आश्वासन दे सकता हूँ, यदि आप किसी से बोले ना बोले, बट आपको अंदर अंदरूनी ट्रुथ पता होगा कि आप बहुत ही लेज़ी हैं, क्योंकि ये आप बिल्कुल फैक्ट है, क्योंकि यदि आप कोई काम ही नहीं कर रहे अपने हाथों से, वो इतने सॉफ्ट हो गए हैं, तो आप ऑटोमेटिकली वेरी लेजी हो चुके हैं आप।
जी। जी, बिल्कुल। लेज़ी हैं, बिल्कुल। मतलब हमारे हाथों से हमारी hastrekha के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो हमारे जीवन के बारे में व्या- व्याख्यान करती है, है ना?
एग्जैक्टली बिल्कुल।
तो अ, साथ जैसा कि आपने बताया कि टेम्परेचर, उंगलियों की लंबाई, छोटाई, ये सब कुछ जो है हमारे बारे में बताती है।
बिल्कुल। इसमें एक मैं और चीज़ ऐड करता हूँ, सॉरी टू इंटरप्ट, इसमें क्योंकि वो देखने वाले पॉइंट से कनेक्टेड है, इसमें आपके हाथ के कलर्स।
हम्म हम्म, नो प्रॉब्लम। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा यही था, तो क्या कलर भी इसमें कुछ मायने रखता है?
<laughs> जी बिल्कुल, कलर इज लाइक मैं अगर ये बताऊँ, कलर एक बहुत ही मेजर पिलर है आपके हाथ का।
हम्म हम्म।
आपका हाथ कलर्स देखिए मैं आपको डिफाइन करता हूँ, सात बेसिक कलर्स होते हैं।
जी।
एक हो गया पिंक हैंड, जैसे मैम आपका भी है, इसमें पिंकिश ह्यू आ रहा है या सिंदूरी ह्यू आए, that comes in pink hand.
हम्म हम्म। हम्म हम्म। hmm hmm hmm.
Pink hand जो पी बंदे होते हैं वो बड़े ही सॉफ्ट, जेंटल, क्लीन, साफ सुथरे और बिल्कुल हॉर्स वाली उनमें एनर्जी होती है।
हम्म हम्म।
हॉर्स वाली एनर्जी एज इन बड़ी तगड़ी मोबिलिटी रहती है और हार्ड वर्किंग कैपेसिटी होती है और चूकते नहीं है किसी काम से, मतलब जो उन्होंने करना है वो करना है बस।
जी। चलिए, इसी बहाने मैंने अपने बारे में भी जान लिया यहाँ पर।
Thank you ma'am.
<laughs> जी।
फिर दूसरा पॉइंट आता है, एक होता है ब्लैक हैंड। ब्लैक हैंड में जैसे अब आप देखेंगे कि हमारा हाथ जो है वो काफ़ी पिंकिश है, इसमें थोड़े ब्लेमिशेस आ रहे हैं, ह्यू आ रहा है।
हम्म हम्म। हम्म।
ब्लैक हैंड जैसे कि आप नाम से ही जान सकते हैं, वो व्यक्ति का हाथ का जो अंदरूनी पोर्शन जिसे हम पाम कहते हैं, वो एक बहुत ही डार्क ब्लैक कलर में होगा।
जी।
और उसका मतलब ये है कि उस इंसान की लाइफ में बहुत स्ट्रगल है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है। पर ये इसका मतलब ये नहीं हो कि उसे सक्सेस नहीं मिलेगी, सक्सेस मिलेगी but with a lot of struggle and lot of hard work. अच्छा, दूसरी बात ये रही कि ये ऐसे लोग बड़े वायलेंट होते हैं, बहुत ही एग्रेसिव लोग होते हैं, जिनका हाथ मतलब एक एनिमल सॉर्ट ऑफ बिहेवियर होता है, जिनका हाथ ब्लैक पाम में आता है, ब्लैक पाम की लिस्ट में आता है।
हम्म हम्म।
ये लोग किसी भी आ, सूरत में यदि इनको आपसे कोई काम पड़ेगा तो they won't think about morals and immorals, ethics and they won't think about anything.
अनएथिक्स।
उनके पास कोई भी रिसोर्सेज होंगी वो आप पे अप्लाई करेंगे, whether it's good और बैड फॉर यू, जब तक उनको आपसे काम निकलवाना है।
हम्म।
आफ्टर that they don't मतलब केयर अबाउट पीपल।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा, ऐसे लोगों के पास पैसा तो आ जाता है पर कुदरती टिकता ही नहीं है, वो उनको लगे ही रहना पड़ेगा ताउम्र। फिर आता है एक आपका रेड हैंड आता है। रेड हैंड जैसे आपको मैं बता देता हूँ, नाम ही सजेस्ट करा होगा, एक ब्लडी हैंड, जो बिल्कुल ही आप देखेंगे और लाल एकदम।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो ऐसे लोगों का मैं आपको हेल्थ वाइज बताता हूँ, उनमें एक बीपी की कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर होएगी, कोई ना कोई हेल्थ इशू रहेगा उनमें, कोई ना कोई टॉक्सिसिटी एसिडिक पीपल जिन्हें हम कह सकते हैं कि वो उनके अंदर से ही है।
हम्म। हम्म। जी।
अब जैसे नाम सजेस्ट कर रहा है रेड, रेड माने खतरा, जैसे हमें बचपन में बताया गया है।
जी, बिल्कुल।
तो रेड हैंड मतलब very violent people, less than those with the black palm, but to a certain level equally at par if not more.
hmm. हम्म।
तो इनमें भी uh, ये सिम्टम्स हैं। अच्छा, ब्लैक पाम आप, मैं सॉरी आपको एक और पॉइंट ऐड करता हूँ कि ब्लैक पाम एक वो पाम है इंक्लूडिंग, मतलब इसके अलावा एक और है, एक वो पाम है जिसमें आप रेप केसेस सबसे ज़्यादा देखेंगे ब्लैक पाम में।
ब्लैक पाम में।
ये लोग, इनकी प्रवृत्ति थोड़ी
शैतानी।
शैतानी, नॉट शैतानी, शैतानी दूसरा मैं उस पर भी आता हूँ, बट इनकी प्रवृत्ति थोड़ी वेरी एग्रेसिव, वेरी वॉयलेंट, खूंखार, वेरी एनिमलिस्टिक बिहेवियर।
जी। खूंखार टाइप। जी बिल्कुल।
तो उसके बाद है ब्राउन पाम। ब्राउन पाम जैसे आपने बोला शैतानी, ब्राउन पाम जिसका होता है, आप अगर मैं हूं तो मैं उससे थोड़ा देख के चलूंगा, I need to know how to set my limits.
हम्म, हम्म। Ji.
That's brown palm is an very evilish in character. अच्छा, इनमें सेक्स ड्राइव भी बहुत होती है, but they lack the vitality, the potency.
Okay.
So ऐसे ही वाइट वाइट पाम होता है जिसमें आप वाइट बिल्कुल फॉरेनर्स के आप देखते होंगे जो बिल्कुल आइस में रहते हैं विदेशों में, बिल्कुल ठंडे पहाड़ों में, ठंडे इलाकों में, उनके बिल्कुल सफ़ेद हो जाते हैं पाम।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
उसमें आपको वात, पित्त और कफ, ये तीन आप चीज़ें देखेंगे, इसकी कहीं ना कहीं डिजीज़ रहेगी ही रहेगी।
जी।
और दूसरी बात, इनमें अगर मेल है तो इसमें मेल इन्फीरियॉरिटी रहेगी।
जी।
तो और same goes to yellow palm. तो ये आपके सात पाम हो गए हैं। तो
कितने सारे रंग आपने बताए कि ये रंग का महत्व ये है, ये रंग का महत्व ये है।
यस मैम, तो यही है।
हम अगर देखते हैं तो इतना ध्यान नहीं देते, लेकिन जो इस चीज़ में विशेषज्ञ है वो एक-एक चीज़ बारीकी से बता देता है और ये हमारे जीवन का व्याख्यान जो है बहुत अच्छे से करता है।
जी।
देखिए दर्शकों, मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में ही कहा था कि आपके हाथ जो है आपके बारे में बहुत कुछ बताते हैं, लेकिन आवश्यकता है उस हाथ को अच्छे से पढ़ने वाले की, क्योंकि आपकी हाथ की सिर्फ रेखाएं नहीं, जैसा कि अभी आपको सर ने भी बताया कि हाथ की मोटाई, हाथ का रंग, हाथ की जो उंगलियों का साइज़ है, सब कुछ जो है ना आपके जीवन से रिलेट करता है। तो यदि आप भी इस चीज़ में कुछ रुचि रखते हैं तो आप भी हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ सकते हैं और अपने जीवन के बारे में जान सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं। आपने रंग के बारे में बताया, आपने उंगलियों के बारे में बताया, अब बात रही थंब की।
Yes ma'am.
थंब का आपने जिक्र नहीं किया।
Yes ma'am, thumb thumb का अगर आप प्लेसमेंट देखेंगे, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि थंब आपका विल पावर है, आप इसका प्लेसमेंट देखेंगे यदि एक 45 डिग्री एंगल या उससे भी कम है तो बंदा बहुत ही शाय और टिमिड रहेगा।
हम्म, हम्म।
यदि एक 60 टू 80 डिग्री के उसमें एंगल में है तो बंदा आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छा ओरेटर है, गुड स्पीकर होगा और उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होंगी। यदि ये रहे 90 डिग्री एंगल पे, जैसे कि मेरा है, और मैं आपको दिखा दूं तो ये काफ़ी एक अच्छा साइन नहीं है, और है भी क्योंकि ये साइन वो होता है कि एक बंदा बहुत ही स्टबन है, इसने जो सोच लिया ये वही करेगा। अब आप इसको कोई कुछ भी या किसी भी तरीके से आप इसको इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते कि इसने इसका अगर मन में ये है तो इसका आपकी बातों में हामी भरेगा, डेफिनेटली भरेगा, पर करेगा अपने मन की।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जो सोच ली वो सोच ली। हम्म, हम्म।
और यदि ये इससे भी पीछे चला जाए, कईयों को आप देखते होंगे कि 90 डिग्री से भी पीछे चले जाता है, तो ऐसे लोग बहुत बड़बोले होते हैं, बहुत ज़्यादा टॉकेटिव होते हैं और अपनी एनर्जी बड़ी यूं ही वेस्ट कर देते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
पर मैं आपको इसका एक कोरिलेशन बताता हूँ। आप, आप अगर यदि अपने फैमिली किसी भी रिलेशनशिप में अपनी वाइफ या अपनी गर्लफ्रेंड्स आज के ज़माने में, या फिर अपने पार्टनर, बिजनेस पार्टनर के साथ भी हैं, तो आप उनका ये ज़रूर देखें और आपको पता लग जाएगा कि आप दोनों की कंपैटिबिलिटी किधर मैच कर रही है।
जी।
यदि आप मेरी तरह हैं तो आपको डेफिनेटली एक 90 डिग्री पे हैं तो आपको डेफिनेटली एक कम एंगल वाला चाहिए होगा जो आपकी बातें सुने और समझे।
जी।
और यदि दोनों ही 90 डिग्री हैं तो नेगेटिव नेगेटिव तो it, it, कभी वो पॉजिटिव नहीं होगा इस उसमें।
कभी <laughs> बसती नहीं है, बिल्कुल बनती नहीं है।
तो ये चीज़ है। प्लस थंब का क्या है, थंब आपकी आ, क्योंकि थंब यहाँ से आपके आप फैलेंजेस मैं देखता हूँ तो आपका थंब कितना चौड़ा है, कितना आ, मोटा है, कितना लंबा है, ये भी आपकी पर्सनालिटी बताता है।
हम्म, हम्म। जी।
प्लस थंब पे जो नेल्स हो गए वो कितना बड़ा है, और नेल्स पे जो मून्स आते हैं हमारे <laughs> सॉरी, तो थंब की बेसिकली मैम इम्पोर्टेंस यही है।
आपने नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा पहले ही ले लिया। जी। जी, यानी कि नेल्स भी जो है हमारे बारे में बताते हैं, नेल्स का देखना भी।
बहुत कुछ, बहुत कुछ आपके नेल्स कैसे हैं, कैसे मेंटेन्ड हैं, उन पे कोई दाग धब्बे हैं, कोई दरारें पड़ रही हैं, उन पे मून जिसे हम कहते हैं लून्स, जो ये सफ़ेद वाइट, जी बिल्कुल, ये सफ़ेद कितने उंगलियों पे है और कितना बड़ा है, कितना छोटा है या नहीं है, उसका भी काफ़ी प्रभाव पड़ता है एक।
हम्म। राइट, वाइट कुछ होता है, राइट। हम्म हम्म। महत्व रहता है।
बेसिकली मून्स का अगर मैं आपको बताता हूँ तो मून्स आपकी लाइफ में लेकर आते हैं खुशियाँ, लाइफ में लेकर आते हैं luxuries, happiness, luxuries and whatever you want.
hmm.
तो ये जितनी ज़्यादा हो आपकी, जितनी उंगलियों में, उतना बेहतरीन रहता है। बट इसमें भी जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि हर चीज़ की अति अच्छी नहीं होती, तो यदि ये बहुत बड़ा है और ये आपकी नेल्स का हाफ साइज़ आ रहा है तो ये आपको कहीं ना कहीं आपको it will put you down.
अच्छी नहीं होती। हम्म। अच्छा, कई अक्सर मैंने लोगों को देखा है, कई कई मेल भी होते हैं, लड़कियाँ तो नाखून बढ़ाती ही हैं, कई मेल ने भी या तो सिर्फ छोटी जो हमारी उंगली होती है इसका नेल बढ़ाया होता है या किसी सिंगल फिंगर का नेल बढ़ाया होता है, तो क्या वो इससे रिलेट करता है कुछ?
Ji ji. मैम बेसिकली इसका जवाब तो मैं ये कहता हूँ कि कुछ लोगों की जॉब्स डिमांड करती हैं। For example if you go to Nehru Place या ऐसी कोई जगह जहाँ पे बिल्कुल ही माइन्यूट उसमें काम हो रहा है, तो जहाँ पे आप हर टाइम आपके पास आपकी अ, क्या नाम है पेचकस नहीं है, तो then few people I have seen that they try to grow to a certain extent कि भाई मेरे को इससे मेरा काम हो जाए।
हम्म हम्म। उस चीज़ यानी कि ये कोई उपाय या कुछ नहीं है, उससे लिंक नहीं है।
ये उपाय नहीं है, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ये कोई लिंक नहीं है, कोई उपाय नहीं है, बल्कि ये उनकी मजबूरी है इसलिए वो ऐसा कर रहे हैं। मैं आपको तो रेफ़र करूँगा और मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप अपने नेल्स वेल ट्रिम्ड रखें और अच्छे रखें, सुंदर रखें।
हम्म हम्म हम्म।
जितने आपके सुंदर नेल्स उतना अच्छा आपका भाग्य।
चलिए, ये एक नई बात हमारे दर्शकों को और मुझे पता चली है कि आप अपने नेल्स को हमेशा सुंदर रखिए, अपने नेल्स को हमेशा फाइल करके रखिए, क्योंकि जितने सुंदर नेल्स होंगे उतना ही सुंदर आपका।
बिल्कुल, जितने सुंदर और स्मूथ चमकीले आप अगर देखें अपना, यहाँ पे आप भी देख सकते हैं, आपका यदि ये शाइन मार रहा है, एक आलमंड जब आप छीलते हैं भिगो के, रात भर भिगो के, उसका जो सरफेस होता है बिल्कुल वैसा हो, वो बहुत ही अच्छा एक मतलब एक पॉइंट होता है आपकी ग्रोथ में।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। ग्रोथ में तो यानी कि ये सब कुछ बहुत मायने रखता है हमारे हाथ में।
जी जी।
जी। अच्छा, अ, अक्सर मैंने ये भी सुना है कि हमारे हाथ में एक्स बन रहा है या वाई बन रहा है या हमारी हाथ की लकीरें तो बहुत कटी-फटी हैं, तो इसका क्या अर्थ है?
हम्म। जी जी जी। एक्स एक्स जो बन रहा है, यदि आपके वो माइंड लाइन, जो माइंड लाइन होती है और हार्ट लाइन जिसे हम एज लाइन भी कहते हैं, उसके बीच में बन रहा है, तो ये एक अच्छा साइन है। Out of all the X's on your hand, only this is a good X sign on your hand, because ये दर्शाती है कि आपको ऑकल्टिज्म में, भले ही वो palmistry हो या astrology हो या न्यूमरोलॉजी हो, आपको कहीं ना कहीं इसमें बिलीफ है, कहीं ना कहीं आप इसको लुक फॉरवर्ड करते हो अपनी हलों के लिए।
hmm. हम्म। हम्म हम्म।
अगर मैं कहूँ कि कहीं अ, अ, कहीं और क्रॉस है आपके हैंड पे या किसी भी रेखा पे, तो यूजुअली वह एक अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता।
जी।
जैसे कि आपने और बताया, बड़ी कटी फटी लाइनें होती हैं, कुछ लाइनें आपकी हार्ट लाइन ले लीजिए या हेल्थ लाइन ले लीजिए, फेट लाइन ले लीजिए।
हम्म।
यूजुअली आप सबसे ज़्यादा कटी फटी लाइनें देखेंगे जो फेट लाइन दिखते हैं, जो यहाँ से शुरू होके आपके यहाँ तक आती है, सैटर्न तक, तो ये जिसे हम शनि रेखा भी कहते हैं, वो काफ़ी कटी फटी होती है लोगों की।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो कटी फटी होना, अब यूजुअली आप, अ, मेरे ख्याल से हम सभी को पता है कुछ भी कटा फटा होना is not a good sign, पर इसके लिए भी एक बहुत अच्छी रेमेडी है।
good. हम्म।
जैसे कि मैंने आपको, अ, हमारे, अ, इस इंटरव्यू में बिगनिंग में बताया था, एक वो आपको मैंने कर दर्शनम वाला जो मैंने आपको मंत्र बताया था, और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरे ही कलीग हैं, मेरे एक फ्रेंड भी हैं, वो काफ़ी अच्छे, तो मैंने, अ, उनकी जो हार्ट लाइन है वो बहुत उसमें रिंग्स थे, मतलब एक चेन थी, जैसे डीएनए होता है एक proper chain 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 और ब्रोकन कहीं ना कहीं से, अ, तो ये एक अच्छा साइन नहीं था, but it, it has been like eight months, अ, जब से उन्होंने करना शुरू किया, ट्रस्ट मी उनकी ये रेखा सुधरने लग गई है।
हाँ जी, एक मंत्र का बताया था। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मैं नहीं कहूँगा बिल्कुल ही ठीक हो गई है, पर सुधरने लग गई है।
जी। बट सुधरने लगी है। जी।
तो इसमें मतलब ये भी आपकी मान्यता क्या है, उन्होंने माना and he achieves it. But अगर आप सोचें ये जजमेंट है या ये ऐसी है कुछ और आप यकीन नहीं कर रहे, आप बोल रहे हैं, उसका भी बोलने का भी आपको कहीं ना कहीं रिजल्ट मिलेगा।
बिल्कुल।
यकीन करेंगे तो हंड्रेड परसेंट है।
बिल्कुल, तो देखिए दर्शकों, इस कार्यक्रम के माध्यम से आपको बहुत ही अच्छी जानकारी आज प्रदान की गई है कि आपकी हस्तरेखा के अलावा क्या-क्या मायने रखता है आपके हाथ में, यानी कि हर चीज़ जो है आपके जीवन से लिंक करती है। तो यदि आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ना चाहते हैं तो डिटेल्स आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश की जा रही है। अब वक्त हो चला है कार्यक्रम को यहीं पर विराम देने का। आप हमारे साथ जुड़े, इतनी कीमती जानकारी हमने दी आपने, उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।
Thank you.
नमस्कार दर्शकों।